भक्त गोपाल चरवाहा की कहानी एक प्रेरणादायक कथा है जो भक्ति और समर्पण के महत्व को दर्शाती है। गोपाल एक साधारण चरवाहा था जिसे पूजा पाठ का ज्ञान नहीं था, लेकिन उसने अपने जीवन में राम नाम का जाप करना शुरू कर दिया। यह कथा विशेषकर इस बात पर जोर देती है कि भक्ति के लिए किसी विशेष ज्ञान या अनुष्ठान की आवश्यकता नहीं है, बल्कि सच्चे समर्पण की जरूरत होती है। गोपाल की कहानी में बताया गया है कि उसने संतों से राम नाम का महत्व जाना और उसे गाने लगा। गांव के लोग उसका मजाक उड़ाते थे, लेकिन गोपाल अपने भक्ति मार्ग पर अडिग रहा। एक दिन एक संत ने उसे पूजा का सरल उपाय बताया कि हर भोजन से पहले भगवान को भोग लगाना चाहिए। गोपाल ने ऐसा ही किया और कई दिनों तक बिना खाए राम नाम का भोग लगाता रहा, जिससे उसकी स्थिति बिगड़ गई, लेकिन उसकी भक्ति में कमी नहीं आई। इस कथा का सार यह है कि सच्ची भक्ति में भगवान स्वयं प्रकट होते हैं और भक्त की सेवा स्वीकार करते हैं। गोपाल की निष्ठा और समर्पण ने आखिरकार भगवान को प्रकट होने पर मजबूर कर दिया और उन्होंने गोपाल को अपने भक्त के रूप में स्वीकार किया।